कुछ बाघ सफेद रंग के क्यों होते हैं? क्या shark सच में colour blind होती हैं? और टूटे हुए दांत वाले बाघ से बच के क्यों रहना चाहिए? आइए जानते हैं। अधिकतर आप देखते हैं कि बाघ के ऊपर ऑरेंज कलर का कोट होता है और उसमें काले रंग की धारियां पड़ी होती हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ बाघ के पास ऑरेंज ना होके व्हाइट कोट होता है। इसका सीधा सा कारण है उन बाघों में फोमेलानिन पिगमेंट की कमी होती है जो कि दूसरे बाघों में पाया जाता है। ये बात तो बिल्कुल सच है कि shark colour blind होती है। ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने एक रिसर्च में पाया था कि shark के पास रोड सेल काफी अधिक होते हैं, लेकिन कोन सेल बहुत ही कम पाए जाते हैं जो कि दिन के समय में देखने के काम आते हैं। और अक्सर आपने सुना होगा कि बाघ का दांत टूट गया हो तो उससे बच के रहना चाहिए। ऐसे इसलिए क्योंकि ऐसे में वो बाघ बहुत गुस्सैल और वीक पड़ जाता है, इसलिए वो एक आसान शिकार की तलाश में रहता है और हम इंसानों से आसान शिकार उसे कहीं नहीं मिल सकता और इसलिए उस टाइम वो इंसानों का शिकार अधिक करते हैं।